संजय सिंह को सस्पेंड कर दिया गया इस पूरे सत्र से, जिस पर आप लोग कह रहे हैं कि एक बार फिर लोकतंत्र की आवाज को दबोचा जा रहा है, लेकिन राज्यसभा के सभापति ने कहा है कि जो इस तरह का आचरण करेगा राज्यसभा के अंदर उस पर अब हम जीरो टॉलरेंस करेंगे। आखिर हमारी आवाज बनकर देश की संसद में सांसद पहुंचते हैं, हो हल्ला करना कहां तक जायज है? संसद ठप है, हम बहस सुन नहीं पाते, भेजते क्यों अपने सांसदों को फिर हम चुनकर?
अंजना जी, मैं संजय जी के भी मुद्दे पे आ जाता हूं, लेकिन मैं पहले एक टिप्पणी करना चाहूंगा कि आज पूरा देश दुख मना रहा है कि पहली बार इतिहास में प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कह रहे हैं कि मुझे इंडिया शब्द से नफरत है। देश के इतिहास में कभी नहीं हुआ। ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य है पूरे देश का कि आज हमें एक ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जो कह रहा है कि मुझे इंडिया शब्द से नफरत है। वो प्रधानमंत्री कह रहा है जिसने इंडियन फ्लैग के नीचे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पे हाथ रखकर सब शपथ ली है कि मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बनने जा रहा हूं, आज कह रहा है कि मुझे इंडिया शब्द से नफरत हो गई है। इंडियन आर्मी, जिसकी अभी हमें हमने बात की, इंडियन आर्मी के जवानों ने दशकों से देश की सेवा करी, आज कह रहे कि नहीं वो इंडिया शब्द से प्रधानमंत्री को नफरत है। और क्यों नफरत है? क्योंकि केवल और केवल विपक्ष मणिपुर पर चर्चा चर्चा मांग रहा है। देश के ही प्रधानमंत्री है, अरे अपने देश के प्रधानमंत्री से बात नहीं करेंगे देश के सारे सांसद तो क्या किसी विदेश के प्रधानमंत्री से जाके बात करेंगे? और मैं ये साफ कह दूं कि अगर आज की तारीख में कोई और राजनेता ये शब्द आज कह देता जो चीज प्रधानमंत्री ने कही है, देशद्रोह का मुकदमा लग जाता है अंजना जी उनके ऊपर, क्योंकि प्रधानमंत्री है, कुछ भी कह देते हैं चल जाता है। मुद्दा यह है मणिपुर का। इतनी नफरत जो आज भाजपा फैला रही है, केवल और केवल मणिपुर के पास उनको कहने के लिए एक शब्द नहीं है। वो प्रधानमंत्री जहां जिसके क्रिकेटर के हाथ टूटने पर ट्वीट करने का, बात करने का समय है, उसके पास मणिपुर 90 दिन से जल रहा है, वहां पे जाने तक का समय नहीं है। पिछले 90 दिन में देखिए प्रधानमंत्री जी कहां कहां जाके आए, पापा न्यू गिनी जाके आए, इजिप्ट जाके आए, यूएई जाके आए, अमेरिका जाके आए, फ्रांस जाके आए, लेकिन आप एक ट्रिप मणिपुर में नहीं जा सकते, वहां पे जाके जायजा नहीं ले सकते।
शहजाद जी, तीन सवाल है।
जी।
पहला प्रश्न ये कि अगर विपक्ष ये कह रहा है असीमित वक्त के लिए बहस कीजिए, आप अड़े हुए हैं कि नहीं ढाई घंटे वाले नियम के तहत ही बहस होगी, क्यों? आप अड़े हुए हैं कि गृह मंत्री जवाब देंगे, विपक्ष अड़ा है पीएम बोले, पीएम क्यों नहीं इस पर अपनी बात रखते हैं? और तीसरा बड़ा प्रश्न, क्या इस सरकार ने मणिपुर को लेकर जो रवैया अपनाया है उसकी वजह से आप ही को सियासी नुकसान नहीं हो रहा है?
मैं आपके तीनों सवालों का जवाब दूंगा। मुझे केवल क्योंकि तीन लोग हैं मेरे खिलाफ और हम अकेले ही काफी है, तो मुझे उपयुक्त समय दिया जाए और मेरे बीच में कोई ना बोले।
इसके बाद आप लोग हाथ उठाइएगा प्रश्न के लिए। हम्म।
एक एक करके इनके प्रथम सवालों का जवाब देते हुए आपके सवाल पे आऊंगा। पहले इन्होंने कहा कि हमारे नाम में इंडियन नेशनल डेवलपमेंटल, पहले तो यही नाम में घोटाला और कंफ्यूजन है। इन्होंने ट्वीट करके रखा है कि डेवलपमेंटल है और अखिलेश जी ने जो ट्वीट करके रखा था उसमें डेमोक्रेटिक है, और ये नाम में ही घोटाला है। मैं इनको कह देता हूं आईएनडीआई का फुल फॉर्म ये है, इनको नहीं देगा इंडिया अवसर।
ये आप मान लीजिए और गांठ बांध लीजिए। दूसरी बात आते हैं, मैंने 370 पर इनका एक कॉमन स्टैंड पूछा कि बता दो कि आपका चरित्र प्रो इंडिया एंटी इंडिया, नहीं बता पाए। चलिए ठीक है, लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी बातें कर दी कि इंडिया टुडे को आतंकवादी घोषित कर देंगे। मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूं, मैं केवल इतना पूछना चाहता हूं कि सिमी का समर्थन करना anti India pro India. SP अपने मैनिफेस्टो में लिखती है कि मुस्लिम आतंकवादियों को छोड़ देंगे, एंटी इंडिया प्रो इंडिया, कोई जवाब नहीं। चलिए, इन्होंने कहा हमारे अजय भाई ने कि पश्चिम बंगाल पे इसलिए राहुल जी ने ट्वीट नहीं किया क्योंकि वहां की सरकारों ने जबरदस्त काम कर दिया। मालदा पर तो दीदी फेक वीडियो बता रही थी, परंतु शशि पांजा उनकी एक मंत्री है, क्या कहती है मालदा में जो दो आदिवासी महिलाएं निर्वस्त्र हुई उनके विषय में सुनिए।
कपड़े निकल गए, जितना भी निकला है उसको ये राजनीतिक चश्मा से क्यों देख रहे हैं?
कपड़े निकल गए जितना भी निकला है, मतलब कि कपड़े निकलने की भी एक पैरामीटर होती है। कम कपड़े निकले तो उस पर कुछ नहीं बोलना होता है। आदिवासियों के मालदा में कपड़े निकले तो नहीं बोलना होता है। मैं तो कहता हूं कि इनकी चर्चा करने की भावना इस प्रकार से है कि राजेंद्र गुड़ा इन्हीं के मंत्री राजस्थान में खड़े हुए और बोले कि अशोक जी मणिपुर छोड़ दीजिए, पहले राजस्थान पे चर्चा कर लेते, नंबर वन बलात्कार में है और शशि वहां के शांति धारीवाल कहते हैं मर्दों का प्रदेश है, बलात्कार होता रहेगा, तो उनको तुरंत अगले दिन मंत्रालय से बर्खास्त करते हैं। उनकी विधायक एक दिव्या मदेरना कहती है कि मैं सुरक्षित नहीं हूं, बाकी महिलाओं का क्या, तो उस पर चर्चा नहीं करते, ना एक ट्वीट आता है। एक ट्वीट आ गया हो तो बता दीजिएगा मुझे। यह घटना है, दलित महिला मारी गई उन्नीस वर्षीय। राहुल गांधी का कोई ट्वीट देखा है नहीं देखा इस पे? देखा है क्या? ये दलित महिला को निर्वस्त्र करके उसके पति के सामने बलात्कार किया गया था तीन साल पहले, निर्वस्त्र किया था। देखा इस पे ट्वीट प्रियंका वाड्रा का? नहीं देखा। ये जोधपुर में परिवार को जला दिया गया छह महीने की बच्ची के साथ, देखा ट्वीट? जरा जोर से बोलिए जरा। दिव्या मदेरना ने कहा, दिव्या मदेरना इनकी विधायक ने कहा कि महेश जोशी मंत्री के बेटे पर आज तक एफआईआर राजस्थान में नहीं हो पा रही है, बलात्कार का आरोप लगाए। प्रियंका जी का ट्वीट देखा नहीं देखा? नहीं देखा। चलिए बढ़िया बात है। अब आते हैं इस विषय पे कि किस प्रकार से अब समाजवादी पार्टी जब बातें रखती है तो उनका दोगलापन मैं आपको बताना चाहता हूं। ये मंत्री है शांति धारीवाल, वो कहते हैं मर्दों का प्रदेश है, बलात्कार होता रहेगा। समाजवादी पार्टी ने बड़ी बातें की, बृजभूषण पे तो केस हो गया, चार्जशीट भी फाइल हुई। ये है वैरामुत्तु, चिन्मय श्रीपदा ने सत्रह इस पे आरोप लगाए हैं शोषण करने के, एफआईआर आज तक नहीं हुई है, मुख्यमंत्री जाकर उनको बर्थडे पर सेलिब्रेशन करके आते हैं। रखिए इसको अपने पास। यह है समाजवादी पार्टी, सुन लीजिए, समाजवादी पार्टी के नेता गायत्री प्रजापति पर बच्ची के बलात्कार का आरोप लगा था, अखिलेश जी ने कैंपेनिंग किया। ये इंडिया टुडे की रिपोर्ट है, by the way, India Today विश्वसनीय है। और केवल वही नहीं, जब कन्विक्ट हुए गायत्री प्रजापति तो उनको टिकट भी देने का काम किया था। वैसे आजम खान का बयान जया प्रदा जी के इनरवेयर को लेकर, यह भी इंडिया टुडे ने छापा है। और किस प्रकार से boys will be boys, rape तो हो जाता है, इसमें क्या फांसी की सजा, यह भी आपने देखा। और आखिरी में आपका सवाल, आपने कहा कि पार्लियामेंट में चर्चा, हम पार्लियामेंट में चर्चा चाहते हैं, इसका मैं आपको तीन प्रमाण देता हूं।
ये वीडियो आने से पहले ऑल पार्टी मीटिंग हुई थी पार्लियामेंट के सत्र से पहले, हमने कहा मणिपुर पर चर्चा हो। बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल होती है जो तय करती है पार्लियामेंट में किस रूल में क्या होगा, कितने बजे क्या होगा। उसमें इन लोगों ने सपोर्ट किया कि मणिपुर पर चर्चा होगी, कोई रूल नहीं साइड किया। पार्लियामेंट में आते हैं इनका स्टैंडर्ड बदल जाता है। इन्होंने कहा 267 में चर्चा होनी चाहिए, ये 267 का रूल है। 267 में वैसे इन्होंने तो 26 साल में केवल पांच डिबेट कराई थी, पर 267 के रूल में कहां पर लिखा है कि सरकार को अवसर मिलता है डिबेट स्टार्ट करने का। डिबेट पार्लियामेंट में क्या होती है कि आप विपक्ष के रूप में एक मुद्दा उठाते हैं, पहले आप अपने पक्ष को रखते हैं और सरकार जवाबदेही देते हुए आखिरी में जवाब देती है। इसमें बता दीजिए कि कहां पर लिखा है सरकार डिबेट ओपन करे, मैं, मैं अपना नाम बदल दूं। और 176 में हम डिबेट इसलिए चाह रहे हैं क्योंकि 176 का ये रूल मैं लेकर आया हूं, इंस्टेंट डिबेट होती है। मतलब कि अगर ये तैयार हो जाए कल के कल तो इंस्टेंट आधे घंटे में डिबेट हो सकती है। महिलाओं के मुद्दों पर चर्चा से कौन भाग रहा है, ये आपके सामने खड़े हैं, क्योंकि राजस्थान से लेकर अपने पार्टी, और ये एक सेकेंड, आम आदमी पार्टी का तो बताना ही भूल गया, एक छोटी सी बच्ची के बलात्कारी ने मसाज किया था सत्येंद्र जैन का, तो फिजियोथेरेपिस्ट बताया था चाइल्ड रेपिस्ट को। ये इनकी सामूहिक हकीकत है। जब हम कहते हैं आइए चर्चा कीजिए तो पार्लियामेंट नहीं चलने देते। ये पेगासस का कभी लाते हैं, कभी बीबीसी का मुद्दा लाते हैं, कभी रफाल का मुद्दा लाते हैं, सारे मुद्दे ठन ठन हो जाते हैं, परंतु ये पार्लियामेंट नहीं चलने देता
भाषण खत्म हो गया होगा थोड़ा।
ठीक,
चाहते, क्योंकि ये दल हित के साथ है, देश हित के साथ नहीं है।
भाषण बड़ा
अजय उपाध्याय।
बड़ा।